सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipes में। तो चलिए फिर देर न करते हुए आज की Recipe को बनाना शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आज की Recipe को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने डेढ़ कप मैदा ले लिया है। उसमें हम डालेंगे एक टीस्पून नमक, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और इसे गूंथ कर हम तैयार कर लेंगे। आज हम आलू और मैदा की रेसिपी बना रहे हैं जो कि बहुत ही Uniquerecipee है। अगर आप यहाँ पर मैदा को रिप्लेस करना चाहते हैं, थोड़ा सा हेल्दी बनाना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर एक कप गेहूं का आटा और आधा कप सूजी से भी इस Recipe को बना सकते हैं। मतलब अगर आप मैदा नहीं पसंद करते ना, तो सूजी और gehu ke aate को मिक्स करके गूंथ लीजिए, बाकी पूरा प्रोसेस सेम रहेगा। ओके, अब हमने यहाँ पर जब आटा गूंथ लिया है मैदे का, फिर हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून के करीब तेल और इसे फिर से अच्छी तरह से चिकना कर देंगे। और उसके बाद दोस्तों हम इसे कवर करके रख देंगे ताकि अच्छी तरह से सेट हो जाए। अगर आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रख दीजिए दस मिनट के लिए, थोड़ा सा ये सेटल हो जाएगा और बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। अब यहाँ पे इसे रख लेते हैं और चलिए बाकी चीज़ों की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप कॉर्नफ्लेक्स ले लिए थे। इससे जो हमारा नाश्ता है बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही यूनिक बनेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने यहाँ पर हाथों से कॉर्नफ्लेक्स को क्रश कर लेना है। अगर आपके पास टाइम है और इस तरह से हाथों से क्रश करने में मज़ा आता है तो ज़रूर क्रश कर लीजिएगा, वरना आप बेलन चला दीजिए फ्लैट सरफेस पे इसे रखकर, तो भी ये सब क्रश हो जाएंगे। अब हम बनाएंगे एक स्लेरी। तो स्लेरी बनाने के लिए मैंने दो बड़े चम्मच मैदा और दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर ले लिए हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और एक टीस्पून नमक। उसके बाद दोस्तों इन सभी चीज़ों को ड्राई को पहले हम मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें धीरे-धीरे करके थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और एक घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। पानी आप स्टार्टिंग में ही एक साथ सारा मत डाल दीजिएगा, वरना क्या होगा इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी, लम्स बन जाएंगी, फिर उन्हें ठीक करने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। तो आप पहले थोड़ा सा पानी डालिए, इसे अच्छी तरह से इसका गाढ़ा सा घोल बना लीजिए। देखिए मैं कैसे बना रही हूँ। उसके बाद जब ये गाढ़ा सा घोल बन जाएगा फिर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे पतला कर लेंगे। घोल बहुत ज़्यादा भी पतला मत कीजिएगा, अच्छी तरह से थोड़ा सा थिक भी होना चाहिए। जो हम नाश्ता बनाए उसके ऊपर कोट हो जाना चाहिए। कई बार जो हम लोग स्लेरी बनाते हैं वो इतनी पतली हो जाती है कि वो नाश्ते के ऊपर चिपक ही नहीं पाती और इतना बढ़िया रिजल्ट हमें नहीं मिलता। तो आप एक बात का ध्यान दीजिएगा कि जो घोल हम बनाएंगे ना वो बहुत ज़्यादा भी पतला नहीं होना चाहिए। मैं आपको उसकी कंसिस्टेंसी दिखा रही हूँ किस तरह की कंसिस्टेंसी है। आप चम्मच डालकर इस घोल को चेक कर सकते हैं। अगर चम्मच के ऊपर वो थोड़ा सा चिपका रह रहा है, जल्दी से छूट नहीं रहा है, इसका मीन्स ये परफेक्ट घोल है। ये देखिए चम्मच पे आप देख रहे हैं जल्दी से छूट नहीं रहा है, पीछे वाली साइड पे मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी का घोल हमें बनाकर रेडी करना है।
तो अब यहाँ पर हम बनाएंगे आलू का मसाला। सभी चीज़ें हमारी ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी हैं। आलू का मसाला हम बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक पैन में दो बड़े चम्मच के करीब तेल ले लिया है। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून जीरा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आलू का मसाला बना रही हूँ। आप चाहें तो पनीर का बना सकते हैं, चाहे तो सोयाबीन का बना सकते हैं। अगर नॉनवेज पसंद करते हैं तो चिकन का मसाला बनाकर रेडी कर सकते हैं। मतलब फिलिंग आपकी मर्ज़ी है, जो भी आप अंदर भरना चाहें वो भर लें। आलू सभी को बहुत पसंद होते हैं, इसीलिए आज मैं आलू की ही स्टफिंग बना रही हूँ। अब जैसे ही हमारा जीरा पक जाएगा, मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का प्याज ले लिया था। अब हम वो इसमें डालेंगे। प्याज को पिक कुक करेंगे जब तक इसका जो कलर है वो ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, मतलब आर पार दिखाई देने लगे। कुछ इस तरह से हमें प्याज को कुक करना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक कप मटर डाल दिए। अब यहाँ पर जो है मटर बिल्कुल ही ऑप्शनल है, क्योंकि मटर का सीज़न भी नहीं है। अगर आपके पास फ्रोज़न मटर हैं तो आप उनका इस्तेमाल कर लीजिए, अगर फ्रेश है तो उनको बॉईल करके यूज़ कर लीजिए, तो मर्ज़ी आपकी है बिल्कुल। यहाँ पे मेरे पास ये फ्रोज़न मटर थे। अब यहाँ पे मैंने मटर को पाँच से छः मिनट तक कुक कर लिया है ताकि ये भी अच्छी तरह से कुक हो जाए। फिर हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और एक टीस्पून नमक। दोस्तों यहाँ पे जो है ना मैं आलू की स्टफिंग में बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि हम जो ये नाश्ता है ना सेजवान चटनी के साथ सर्व करते हैं या कोई दूसरी स्पाइसी चटनी के साथ सर्व करते हैं, तो कॉम्बिनेशन में क्या होता है कि ये जो स्टफिंग वाला मसाला होता है ना थोड़ा कम तीखा होता है और चटनी ज़्यादा तीखी होती है, तो मज़ा आता है। पर अगर आप चाहें तो इसमें मसाले अपनी मर्ज़ी से ऐड कर सकते हैं, जितना भी चटपटा आप पसंद कर सकते हो, मतलब पसंद करते हो उतना आप बना सकते हो। ओके, अब यहाँ पे मैंने डाल दिए उबले हुए आलू। मैंने पांच मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू ले लिए थे, उनको दो विसल लगाकर उबाल दिया था। उसके बाद जब उन्हें अच्छी तरह से ठंडे हो जाएंगे ना, फिर हम उनकी स्किन निकाल कर उनको कद्दूकस कर लेंगे, या तो आप मैश कर लीजिए। अब यहाँ पर आलू को आपको पाँच से छः मिनट तक कुक करना होगा ताकि जो आलू है वो सभी चीज़ों के साथ अच्छी तरह से मिल जाए। पाँच से छः मिनट के बाद आप देखिए इसका कलर बढ़िया सा लग रहा है। मैंने यहाँ पर इसे टेस्ट किया था ना तो मुझे नमक थोड़ा सा कम लग रहा था, इसलिए मैंने थोड़ा सा नमक और डाल दिया। साथ ही डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप चाहें तो यहाँ पे बारीक कटी हुई हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर हरी मिर्च की पेस्ट डाल दीजिए। अब इसे मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट के बाद हम गैस का जो फ्लेम है वो बंद कर देंगे और इस मसाले को अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। ये झटपट से जो है आलू की पेस्ट बनकर तैयार हो जाती है और इस तरह से बनाते हैं ना तो इसका स्वाद भी बहुत कमाल का होता है। तो बस यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसे हम ठंडा होने देंगे। तो दोस्तों हमारी सभी चीज़ें हो चुकी हैं। अब फिर से चलेंगे हम अपने आटे के पास जो हमने लगाकर तैयार किया था। भाई इसने आराम कर लिया है।
और ये अच्छी तरह से सेट हो चुका है। तो अब हम इसे एक बार हाथों से फिर से सेट कर लेते हैं और इसकी हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे। ओके दोस्तों, मैंने यहाँ पर थोड़े मीडियम साइज़ की लोइयाँ बनाई हैं, तो 16 से 17 बन गई थी। अगर आप थोड़ी और छोटी-छोटी बनाएंगे तो 20 आराम से बन जाएंगी इसमें। तो इस तरह से हमने इन्हें रेडी कर लिया है। अब हम इस तरह से एक लोई लेंगे और उसको हाथों में रोल करेंगे। रोल करने के बाद दोस्तों हमें इसे बेलना है। जैसे हम रोटी को कैसे बेल कर तैयार कर लेते हैं, तो थोड़ा सा सूखा सा मैदा हम इसमें डस्ट करेंगे और उसके बाद हम इसे बेल कर तैयार कर लेंगे। देखिए बढ़िया से, जितना हो सके आप इसे पतला बेलिएगा, और चाहें तो अगर आपके पास टाइम कम है ना तो आप थोड़ी सी बड़ी लोई तोड़ लीजिए और उसको थोड़ा बड़ा बेलकर कोई भी कटोरी या किसी भी ग्लास को लेकर आप ऐसे गोल गोल कट कर लेंगे ना तो वो थोड़ा ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो आप चाहे तो वैसे कर लें, चाहे तो ऐसे कर लें, मर्ज़ी आपकी है। इसमें थोड़ा सा समय ज़्यादा लग जाता है। अगर आप वैसे करेंगे ना तो एक ही बार बेल लेंगे थोड़ा सा पतला सा और कटोरी से कट कर लेना, शेप भी सबकी बराबर हो जाएगी और मेहनत भी थोड़ी कम लगेगी। चलो मैंने आपको बता दिया, बाद में मैं भी ऐसे ही <laughs> करूँगी। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसे फोल्ड कर देना है। कॉर्नर्स को आप पैक कर लीजिए, पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। आप मैदा को दबाएंगे तो वो चिपक जाएगा। उसके बाद ऐसे ही मैंने थोड़ी मोड़ी सी इसमें डिज़ाइन बना दी है और इसको हाथों से रोल कर देंगे ऐसे ही, देखिए, ताकि अच्छी तरह से जो है ना ये बनकर रेडी हो जाए नाश्ता हमारा। शेप आपकी मर्ज़ी है, जो भी देना चाहें दे सकते हैं यार, जैसा भी आप चाहें वैसी शेप आप इसको दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे देखिए मैं किस तरह से इसे शेपिंग कर रही हूँ, मैं फिर से आपको जूम करके दिखा रही हूँ। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा, ताकि इसका लुक भी अच्छा लगे। और जो है ऐसा करने से क्या होगा, इसके कॉर्नर्स भी खुलेंगे नहीं, तो थोड़ा सेफ साइड भी हो जाएगा। ये देखिए इसको फिंगर टाइप की मैंने शेप दे दी। ये देखिए अच्छी तरह से ऐसा लग रहा है छोटा सा करेला है। <laughs> चलो चलो ये देखो इस तरह से मैंने सभी नाश्ते को रेडी कर लिया है। अब हमने ये स्लेरी और कॉर्नफ्लेक्स को भी पहले से तैयार करके रखा था, तो बस अब हमें कुछ नहीं करना। यहाँ पे हमने इस नाश्ते को लेना है चम्मच की हेल्प से, याद रखिएगा चम्मच की हेल्प से हमें इसे स्लेरी में डुबोना है और फिर इसे बचाकर बाहर लाना है और फिर हमें इसे कॉर्नफ्लेक्स में डिप करना है अच्छी तरह से। ये देखिए बस हो गया रेडी, कुछ भी नहीं है। अब इस तरह से सभी नाश्तों को बनाकर आप रेडी करके रख लीजिए। वैसे एक और बात बताऊं दोस्तों, आप चाहें तो इस तरह से इसे बना कर ना किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख के फ्रिज में, नीचे फ्रिज में 2 दिन तक रख के बड़े आराम से यूज़ कर सकते हैं। इसका क्रंच बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। गणपति का भी टाइम आने वाला है, अगर आपके पास समय हो तो इस तरह से बनाकर रख दें, जब मेहमान आए तो बस उन्हें 5 मिनट में फ्राई करके दे दें। हो गया झटपट से 5 मिनट में बनने वाला नाश्ता। हाँ पहले मेहनत लगती है वो बात अलग है, बट आप इसे ट्राई करेंगे तो आपको बहुत ही पसंद आएगा ये।
अब कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है और यहाँ पे मैंने फर्स्ट बैच को बनाकर रेडी कर लिया है। तो ये देखिए यहाँ पे हम सभी को इनको डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर दोस्तों, हाई फ्लेम नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम पर आप इसे अलटते पलटते हुए कुक कीजिएगा। और जब इसका कलर अच्छी तरह से चेंज हो जाएगा फिर हम इसे बाहर निकाल देंगे। यहाँ पे जो है ना इस नाश्ते की जो साइज़ है ना थोड़ी सी बड़ी बनी थी, क्योंकि मैंने इसे बेला था, बाद में जो मैंने बनाया ना स्लॉट उसको मैंने कटोरी से कट किया था तो उनकी साइज़ थोड़ी छोटी बनी थी, इवन वो ज़्यादा क्यूट लग रहे थे। बट ये देखिए ये भी क्यूट लग रहे हैं, टेस्टी हैं, तो बस ये बिल्कुल रेडी हैं।
दोस्तों अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, वहाँ पर क्लिक करते ही जो बाजू में घंटी आएगी ना उसे ज़रूर और ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपके पास मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आ सके। तो अब मैं आपके साथ मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।